नमस्कार दोस्तो, फूर्ट इवाइन में आप सभी का स्वागत है फ्रेंट्स आज हमें प्रेकपस्ट की रेसिपी लेके आए बिंगॉली स्टाइल में बहुत ही पॉपुलार रेसिपी है ये आज हम बनाने जा रहें कचोड़ी मतर के दाने की तो चलिए हम देख लेते मतर के कचोड़ी बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की जो रत पड़ेगी मेजर्मेन कप से हमने एक कप मैदा और एक कप केउका आटा ले लिया है आप चाहे तो यहाँ पे सिर्फ मैदे का भी यूज़ कर सकते है और ले लिया हमने एक कटोड़ी भरके मतर के दाने दो हडी मिर्च तीन चम्मच वेजेटेबल ओयल ले लिया हमने आधा चम्मच नमक और यहाँ पे आधा चम्मच जीरा पाउडर आधा चम्मच धनिया पाउडर एक चोथाई चम्मच हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ज पाउडर और आधा चम्मच नमक नमक आप यहाँ पे अपने हिसाब से एड़्जस कर सकती है तो फ्रेंट्स स्टफिंग हम बाद में तियार करेंगे सबसे पहले हम आटा गुंद के तियार कर लेते है अच्छे से हम पहले आटा और मैदे को मिक्स करेंगे नमक आट कर देंगे साथ ही हम यहाँ पे तेल आट करेंगे बहुत ही खस्ता हमारा यह कचोड़ी बन के तियार होगा तो अच्छे से हम पहले तेल को मिक्स करेंगे और आटा को गुंदनी के लिए हमने नॉर्मल पानी लिया है फ्रेंट्स रेसीपी देखिए अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कमेंट करना बिल्कुल भी मद भूलिएगा इस तरीके से हम बाइन करके चेक करेंगे कि मौयन हमारा इसमें सही है कि नहीं परफेक्ट है हमारा मौयन इसमें अब हम थोड़ा थोड़ा पानी आट करेंगे और सौक डो बना के हम तेयर करेंगे जैसे हम नॉर्मली चपाती पराठे के लिए गुनते हैं उसी तरीके से हम गुनेंगे डो रेडी हो गया हमारा एक मिनिट हम इसे और मसल लेंगे और इतना आटा गुनने में हमें आदे गलास पानी के जुरत पढ़े है देखें सौट हमारा डो बन के तयार हुआ है इसे हम ढग के साइड में रख देंगे अब हम स्टफिंग के लिए मतर के दाने और हरी मिर्ज को पीस लेंगे फाइन पेस नहीं बनाना हमें थोड़ा सा दर दर पीस ना है मतर के दाने को हमने पीस लिया है इसमें दो चम्मच हमने पानी डालके इसे दर दर पीस लिया है और देख सकते हैं आप इसमें छोटे छोटे दाने दिख रहे हैं हमारे तो फ्रेंज चलिए हम नेक्स पुसेस की तरफ चलते हैं स्टपिंग बनाने के लिए हमने एक पैन ले लिया है डालेंगे इसमें दो चम्मच तेल तेल करम हो जाने के पाद हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा हिंग हिंग डालने के बाद यहाँ पे डाल देंगे मटर के जो पेस बना के रखा था और हमेज इसे मसालिक डालने के बाद चार पाद किनित अच्छे से चॉपिं को त्यार करना है लगाता है चलाते रहेंगे बिल्कुल ड्राई करना है हमेजे मसाले भी एड़ कर देंगे यहाँ पे अच्छे से मिला लेंगे यह कचोरी आप ब्रेकवस्ट में या इबनिंग में खा सकते हैं बहुत ही एजी पोसेस है यह और बहुत ही जल्दी बनने वाले रेचिपी है तीन-चार मिनिन में स्टफिंग हमारा अच्छे से बोन गया है और यह ड्राई भी हो गया है अब हम गैज का फ्लेम बन कर देंगे और स्टफिंग को हम थोड़ा ठंडा होने का वेट करेंगे इसके बाद हम कचोरी बिल के तयार करेंगे बन कर देते हैं फ्रेंट्स आटा भी हमारा सेट हो चुका है और स्टफिंग भी हमारा ठंडा है थोड़ा सा हमने तेल ले लिया है अब हम एक बार आटा को मसल लेंगे और छोटे-छोटे लोहिया काटके त्यार करेंगे पहले देखिए ऐसे साइज का चपाती से थोड़ा सा हम छोटा लोहिया अपना के रखेंगे गोल कर लेंगे देखिए अब हम एक लोहिया उठाएंगे और इसे हम इस तरीके से कटोड़ी का सेव देंगे थोड़ा सा अंदर की तरफ से प्रेस करते हुए देखिए थोड़ा सा हम स्टफिंग रखेंगे अंदर और इसे फोड़ा सा उपर की तरफ ऐसे करके बंद करेंगे जैसे हम पराठे आलू या गोवी के पराठे बेलते टाइम इस तरीके से प्रेस कर देंगे और इसी तरीके से हम सभी लोया में स्टफिंग भरके पहले रखते जाएंगे उसके बाद हम इसे बेलेंगे देखिए उपर और नीचे की तरफ हम थोड़ा सा अंदर की तरफ प्रेस करते हुए उल्ली इस तरीके से घुमाएंगे देखिए थोड़ा सा स्टफिंग रखेंगे और इसे इस तरीके से बंद करेंगे देखिए प्रेस कर देंगे स्टफिंग भर लिये हमने अब हम इसे बेलेंगे और एक कड़ाई में हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है थोड़ा साथ तेल हम इसमें लगाएंगे और इसे हमें हलके हातों से बेलना है आप इसे आटे से भी बेल सकते हैं लेकिन तेल से ज्यादा एजी परेगा देखिए इसी तरीके से हम सभी कचोडी को बेल के त्यार कर लेंगे पहले उसके बाद हम फ्राइ करेंगे तो हलके हातों से करना है नहीं तो यह स्टफिन हमारा समय यदित formats box कुछ कचोडीया हमने बेल के त्यार कर लिया थैं अब फ्राइद करते हैं एक पैन में हमने तेल गरम होने के लिए पहली रख दिया था तेल जब हमारा गरम हो जाए गैस का फ्लेम हम सबसे पहले लोग करेंगे और इसमें हम कचुरिया डाल देंगे एक तरब सीख जाने तक हम वेट करेंगे उसके बाद पलट देंगे तो राजा इस तरीके से हम इसे गैस का फ्लेम हम मेडियम कर देंगे पलट देते हैं बहुत अच्छी से यह पुला आए दोनों तरफ कचुरियों को हम अच्छी से कलर आने तक फ्राई करेंगे गैस का फ्लेम हम मेडियमे रखेंगे हाई फ्लेम में इसे फ्राई नहीं करेंगे चेक कर लेंगे दूसरी तरफ देके निकाल लेंगे हम जब हम कचोड़ी तेल में डाले तो ग्यास का फ्लेम लो रखे डालने के पाद ग्यास का फ्लेम आप मेडियम कर दे अच्छे से फूल जाने तक हम एक तरब रखेंगे फूल जाएगा तो हम इसे फूलर देंगे देखे और फ्रेंड्स इसी तरीके से हम सभी कचोड़ियों को फ्राई कर लेंगे देखे बहुत ही अच्छे से फूल आईए निकाल लेंगे हम लीजी फ्रेंड्स गर्म गर्म हमारा मतर के कचोड़ी बनके तयार है मैंने इसे आलूर दम के साथ बिंगोली स्टाइल में सर्फ किया है तो फ्रेंड्स अगर आपको ये आलूर दम की रेसिपी चाहिए तो आप मेरे चैनल में देख सकते हैं तो फ्रेंड्स ये दोनो रेसिपी ट्राइ कीजिए और कैसा लगा आप मुझे नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको पसंद आए होंगे अगर आपको आज का वीडियो मेरा पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कोमेंट सेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मेरे नीचे दिये गए मेरे चैनल के लोगों में आप क्लिक कर सकते हैं और लेटिस वीडियो के नोटिवी के साथ के लिए आप बैल आइकन को भी प्रेस किजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करू सबसे पहले आप लोगों को नोटिवी के सान आ जाए और मेरे चैनल के दूसरा वीडियो देखने के लिए आप अपने गाइट में क्लिक कर सकते हैं तो फ्रेंट्स नए वीडियो के साथ फेसे मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद